किसान भाइयों, मक्के के फसल का सही समय पे वृद्धि करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए हम पांच प्रकार के तत्वों का इस्तेमाल करेंगे। अब इन तत्वों को कब कब कितने मात्रा में इस्तेमाल करना है ये सबसे महत्वपूर्ण है, जिसको कि हम वीडियो में धीरे धीरे बताते जाएंगे। सबसे पहले नंबर पर हम बात करेंगे यूरिया के बारे में। एक एकड़ में हमको 80 किलो यूरिया का इस्तेमाल करना है। यूरिया को हम दो भागों में बांट लेंगे। जो पहला भाग है जिसमें हम 40 किलो लेंगे, जिसको कि मक्के का फसल जब 20 से 25 दिन का हो जाएगा तब हमको इसका इस्तेमाल करना है। इसके लिए आप यूरिया को इस्तेमाल करने के लिए मक्के के फसल के पास थोड़ा थोड़ा करके यूरिया रख दीजिए, या तो आप खेतों में इसको छिड़काव भी कर सकते हैं। बस आपको सावधानी रखना है, जब भी आप इसका इस्तेमाल करें खेत में मिट्टी में उचित नमी होना चाहिए, या तो आगे पीछे बारिश होने का संभावना भी होना चाहिए। यूरिया का जब हम इस्तेमाल कर लेंगे उसके जस्ट पाँच दिन बाद एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस, जिसमें कि नाइट्रोजन उन्नीस प्रतिशत, फास्फोरस उन्नीस प्रतिशत, पोटास उन्नीस प्रतिशत पाया जाता है, जिसका पचास ग्राम साथ में ह्यूमिक एसिड पचास ग्राम या तो पचास एम एल एक टंकी में पंद्रह लीटर और टंकी में अच्छे से घोल करके इस्तेमाल करना है। एक एकड़ में दस टंकी कम से कम आपको इस्तेमाल करना है, तभी आपको अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। ये तो तीस दिन के अंदर हम काम कर दिए। अब जब मक्के का फसल आपका पैंतालीस से पचास दिन का हो जाएगा, जब आपको लगे कि अब इसमें फूल आने का संभावना है या फिर इसमें भुट्टा आने का संभावना है, उस समय आपको क्या करना है, एक एकड़ में दस किलो जिंक सल्फेट, जो कि आपका जो दूसरा डोज है यूरिया का, चालीस किलो यूरिया के साथ दस kilo zinc sulphate. Zinc sulphate में आपका जिंक पाया जाता है तैंतीस प्रतिशत, सल्फर पाया जाता है पंद्रह प्रतिशत, जिसको यूरिया के साथ अच्छे से मिलाकर पौधों के, मक्के के पौधों के पास थोड़ा थोड़ा करके रख दीजिए, या तो इसका छिड़काव भी कर सकते हैं, लेकिन छिड़काव करते समय नमी होना चाहिए या तो आगे पीछे बारिश भी होना चाहिए। देखिए इस प्रकार से हम पांच तत्वों का इस्तेमाल कर दिए हैं। सबसे पहले नंबर पर हम यूरिया दिए, दूसरे नंबर पे एन पी के उन्नीस उन्नीस, साथ में ह्यूमिक एसिड, बाद में पैंतालीस से पचास दिन में हम जिंक सल्फेट, जिसमें कि जिंक और सल्फर पाया जाता है। जिंक का मुख्य काम होता है फसलों में पत्तियों में क्लोरोफिल का निर्माण करना, तथा जो हम नाइट्रोजन का छिड़काव करते हैं, जो नाइट्रोजन का इस्तेमाल करते हैं, नाइट्रोजन का पाचन करना। जो सल्फर होता है, सल्फर क्या करता है, पौधे में जितने प्रकार के एंजाइम है, एंजाइम का एक्टिविटी को बढ़ा देता है, जिस कारण पौधे का वृद्धि होता है और तेज़ी से बढ़ता भी है। तो जिंक सल्फेट और यूरिया को हम पैंतालीस से पचास दिन में मिलाकर हम छिड़काव करते हैं। अगर ये काम आप कर लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट है कि आपके मक्के का फसल का तेज़ी से वृद्धि होगा और उत्पादन भी बढ़ेगा। दोस्तों यह जानकारी अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।